तो पिछले पार्ट में हमने देखा कि डेविड अपने फ्रेंड की मॉम के साथ कोल्ड ड्रिंक करता है और उनके साथ क्या क्या करने वाला है यही हम आज की वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों ये है सेकंड पार्ट। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है अभी तक तो जल्दी से जाके देख लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और अगर देख लिया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो आओ यार स्टार्ट करते हैं बिना किसी बकचोदी के। अब हम देखते हैं कि टीचर जर्मन चौथा असाइनमेंट पढ़ रहे होते हैं जो कि डेविड का था। उसमें यह लिखा था कि डेविड एक दिन अपने दोस्त के घर पे लेट हो गया था तो उसके डैड ने उसे उसी के कमरे में सोने के लिए बोल दिया, जहां पर हमें पता पड़ता है कि डेविड का दोस्त एल जी बी टी को सपोर्ट करता है, यानी कि वो गे है। ये हमें तब पता पड़ता है जब यहाँ पे डेविड का दोस्त उसे किस करता है। अब डेविड उसके मुंह में अपना बम्बू देने के बाद उसे सेटिस्फाई करने के बाद उसकी मॉम के रूम में जाता है, जहाँ पर वो उसकी मॉम को टच करने की कोशिश करता है। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे जेनी उस असाइनमेंट को पढ़ रही होती है, जो कि उसे बहुत ही ज़्यादा ऑकवर्ड लगता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंटेंस पहुँच चुका था। जेनी अब इस बारे में अपने हस्बैंड जर्मन से बात कर रही होती है। वो जर्मन से कहते हैं कि क्या तुम गे हो, तुम उस लड़के को इतना ज़्यादा सपोर्ट क्यों कर रहे हो, मुझे लगता है कि तुम्हारा भी लड़कों में इंटरेस्ट है। तब जर्मन कहता है नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं उस लड़के को सिर्फ सपोर्ट करना चाहता हूं ताकि वो एक बड़ा राइटर बन सके क्योंकि उसमें कुछ काबिलियत है। अब हम देखते हैं कि जर्मन फिर से असाइनमेंट को पढ़ना स्टार्ट करता है। हम देखते हैं कि डेविड अब अपने फ्रेंड की मॉम के साथ बैठा हुआ था, वो उनके साथ बातें कर रहा था ताकि वो उनको सेट कर सके। हम देखते हैं कि उसी रात डेविड के फ्रेंड की मॉम और उसके फादर लड़ रहे होते हैं। तब यहाँ पे डेविड मौके का फ़ायदा उठा के वो लेटर उसकी फ्रेंड की मॉम को दे देता है जो कि उसने बहुत पहले से ही लिख रखा था इसी खास मौके के लिए। वो उन्हें लेटर पकड़ा के चला जाता है। अब अगले दिन जब इनकी मुलाकात होती है तो उसके फ्रेंड की मॉम डेविड से पूछती है कि तुमने इस लेटर में क्या लिखा था। तभी हम देखते हैं कि पीछे से भाई साहब जर्मन आ जाता है जो कि असलियत में नहीं आता, डेविड उसको सिर्फ इमेजिन कर रहा था। तभी हम देखते हैं कि कहानी में यहाँ पर डेविड और उसके फ्रेंड की मॉम किस कर रहे होते हैं और उन्हें ये सब करते हुए उसका फ्रेंड देख लेता है और घर से चला जाता है। अब कहानी रियलिटी में आती है। जर्मन को लगता है कि ये कहानी सच में है और डेविड अपने ही किसी दोस्त के साथ ऐसा कर रहा है और उसे लगता है कि कहीं डेविड का कोई दोस्त मर तो नहीं गया। तो डेविड उसी लड़के के बारे में पूछने के लिए एक अटेंडेंट से जाता है। वो वहाँ पर उस लड़के के बारे में पूछते कि क्या कोई लड़का आज एब्सेंट है, तो वो बताती है कि एक लड़का एब्सेंट है। तो वो उसके घर पे फ़ोन मिलाती है तो उन्हें पता पड़ता है कि वो सिर्फ बीमार है इसलिए स्कूल नहीं आ पाया। अब हम देखते हैं कि जर्मन डेविड से उसी लड़के के बारे में पूछता है तो डेविड उसे बताता है कि कहानी ऐसी नहीं है, मैंने ये सिर्फ कहानी में कुछ मिर्च मसाला डाल के ही लिखी है ताकि लोगों को इंटरेस्ट आए। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जर्मन डेविड को वार्निंग भी कहता है कि तुम अपने किसी भी दोस्त के साथ ऐसा रियलिटी में मत करना और अगर तुम ऐसा किसी अपने दोस्त के साथ करोगे तो डेफिनेटली तुम लोगों की लड़ाई हो जाएगी और बहुत ही तगड़ी लड़ाई होगी क्योंकि तुम उसकी मॉम के साथ ये सब कर रहे हो। अब इतना कुछ सुन के डेविड एक असाइनमेंट को डस्टबिन में फेंक जाता है। उस असाइनमेंट को जर्मन उठा लेता है और घर आके वो उस असाइनमेंट को पढ़ता है। उसमें लिखा था, उस असाइनमेंट में अब आगे की स्टोरी लिखी हुई थी। कहानी में आगे ये होता है कि डेविड के फ्रेंड के जो फादर होते हैं वो घर पे आते हैं। हमें पता पड़ता है कि उनकी नौकरी छूट गई है और वो बहुत ही ज़्यादा अपसेट है। इस बात को सुन के डेविड के फ्रेंड की जो मॉम होती है वो उनके साथ बैठती हैं। तब वो उनको एक न्यूज़ देती हैं कि वो अब प्रेग्नेंट है। अब प्रेग्नेंट भाई किसने किया था ये तो अब तुम्हें पता ही पड़ गया होगा।
अब इस खुशी को सुनकर उसके जो हस्बैंड होते हैं वो खुश हो जाते हैं, क्योंकि भाई उनकी खुशी का ठिकाना ही नहीं था। पर इस खबर को सुन के एक आदमी नाराज़ था जो कि था डेविड का फ्रेंड, क्योंकि उसे पता था कि उसकी मॉम को प्रेग्नेंट किसने कराया। अब कहानी फिर से रियलिटी में आती है। हम डेविड को बाहर देखते हैं स्कूल के बाहर, और उसकी आंख में चोट भी लगी हुई थी। तब जर्मन उससे पूछता है कि ये किसने मारी। तब वो बताता है कि मेरी और मेरे फ्रेंड की अभी स्कूल के बाहर बहुत बुरी तरह से लड़ाई हुई थी, क्योंकि उसे पता पड़ चुका था कि मैंने उसकी मॉम के साथ क्या किया है। अब जर्मन भी इस बारे में कुछ नहीं कहता, क्योंकि उसे पता था कि फाइनली अब आखिर में क्या होने वाला था। अब हम फिर से स्टोरी में आते हैं, जहां पर हम देखते हैं कि जो लेटर डेविड ने अपने फ्रेंड की मॉम को दिया था, तो वो लेटर उसकी फ्रेंड की मॉम उसे वापस देने के लिए आई थी। उन्होंने कहा था कि तुमने मेरे से कहा था कि मैं तुमसे शादी करूंगा और हम लोग अपनी अलग दुनिया बसाएंगे, पर हम दोनों ऐसा नहीं कर सकते। मतलब मैं तो करना चाहती हूँ पर हम नहीं कर सकते क्योंकि तुम्हारी उम्र बहुत छोटी है। अब इस बात से अपसेट होकर डेविड जर्मन के घर आता है, जहाँ पर उसे जर्मन की वाइफ मिलती है। वो उससे कहते हैं कि जर्मन घर पे नहीं है, और डेविड कहता है इसलिए तो मैं यहाँ पे आया हूँ। तभी हमें यहाँ पे जर्मन दिखाया जाता है, जिससे कि अभी अभी न्यूज़ मिलती है कि उसे स्कूल से बाहर निकाला जाता है क्योंकि उसने मैथ के पेपर्स लीक किए थे। अब जैसे ही जर्मन घर पे आता है तो वो अपनी वाइफ से मिलता है, साथ साथ उसे एक असाइनमेंट भी मिलता है, जिसे देखकर उसे ये पता पड़ता है कि डेविड उसके घर में आया था। डेविड जैनी से कहता है कि तुम्हारे हस्बैंड जर्मन ने मेरे से कहा था कि तुम कभी माँ नहीं बन सकती क्योंकि तुम बांझ हो और मैं तुम्हें चेक करना चाहता हूँ। इसके बाद जैनी भी मान जाती है और वो डेविड के साथ इंटीमेट होती है, लेकिन उन दोनों को ये सब करते हुए जर्मन देख लेता है, जिसके बाद वो डेविड को अपने घर से मार मार के बाहर निकाल देता है। हम देखते हैं कि जर्मन पार्क में बैठा हुआ था और उसके पास में ही आके डेविड बैठ जाता है। उसे अपनी आंखों पे विश्वास नहीं होता कि जिस बच्चे ने उसकी वाइफ के साथ घपाघप किया है वो उसके साथ उसी की बेंच पे बैठा हुआ है और ये दोनों एक बिल्डिंग को घूर रहे हैं। दोस्तों यही इस movie का लास्ट सीन है और यही दिखाते हुए ये movie यहीं पे ख़त्म होती है। अगर आप लोगों को जानना है कि ये movie आपको कहाँ से मिलेगी, आप इसे कहाँ से देख सकते हो, तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, मैं आपको बता दूंगा कि आपको movie कहाँ से मिलेगी। तो फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए THANKS FOR WATCHING.